नमस्कार, मैं प्रिया। आज है 15 मई। खबरों की तरफ बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में प्रारंभिक शिक्षकों को मिलेगा वेतन संरक्षण। आज होगी CDPO की परीक्षा, प्रश्न पत्र खोलते समय होगी वीडियोग्राफी। अब इतने मानदेय वाले स्वास्थ्यकर्मी आएंगे EPF के दायरे में। Bihar में रुकेगी बिजली की चोरी। शिक्षक अभ्यर्थियों का प्रदर्शन जारी। अब चले बढ़ते हैं Bihar की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में प्रारंभिक शिक्षकों को मिलेगा वेतन संरक्षण। Bihar में पंचायती राज और नगर निकायों के प्रारंभिक शिक्षकों के दूसरे नियोजन इकाई के लिए चयनित होने वालों को वेतन का लाभ मिलने वाला है, जिसके तहत ही अब तय प्रक्रिया के तहत ही दूसरे नियोजन में जाने वाले शिक्षकों को वेतन कटौती का नुकसान होने की उम्मीद नहीं होगी, यानी कि वेतन नहीं घटेगा। इसको लेकर शिक्षा विभाग की तरफ से सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। विभागीय आदेश के अनुसार वेतन संरक्षण का लाभ सिर्फ वैसे शिक्षकों को ही दिया जाएगा जिन्होंने अन्य नियोजन इकाई में नियुक्ति हेतु संबंधित नियोजन इकाई के सचिव की अनुमति से आवेदन किया हो। आज बिहारी पहचान में हम बात करेंगे जानकी वल्लभ शास्त्री की। आचार्य जानकी वल्लभ शास्त्री हिंदी और संस्कृत के कवि, लेखक और आलोचक थे। उन्होंने 2010 में पद्मश्री सम्मान लेने से मना कर दिया था। इसके पूर्व भी उन्होंने पद्मश्री नहीं स्वीकारा था। वो छायावादोत्तर काल के सुविख्यात कवि थे। उत्तर प्रदेश सरकार ने उन्हें भारत भारती पुरस्कार से सम्मानित किया था। आचार्य का काव्य संसार बहुत ही विविध और व्यापक है। वो थोड़े से कवियों में रहे हैं जिन्हें हिंदी कविता के पाठकों से बहुत मान सम्मान मिला है। प्रारंभ में उन्होंने संस्कृत में कविताएं लिखी, फिर महाकवि निराला की प्रेरणा से हिंदी में आए। शास्त्री जी का जन्म Bihar के गया जिले के मैगरा गांव में हुआ था। ट्रेन के जनरल टिकट काटने की जिम्मेदारी अब नहीं होगी रेलवे कर्मचारियों की। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, अब ट्रेन से जनरल बोगी में सफर करने वाले यात्रियों को टिकट की सुविधा आउटसोर्स के माध्यम से मिलने वाली है, यानी कि प्राइवेट कर्मचारी अब टिकट की बिक्री करने वाले हैं, जिसके तहत ही पूर्वोत्तर रेलवे ने जंक्शन पर भी स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट रखने की शुरुआत कर दी है, जिसके तहत ही खाली हो रहे पदों को सरेंडर कर अब रेलवे आउटसोर्स के माध्यम से कई काम करने जा रहा है, जिसमें ही जनरल टिकट की बिक्री भी शामिल है। ऐसे में अब जनरल टिकटों की बुकिंग के लिए जंक्शन पर स्टेशन टिकट बुकिंग एजेंट तैनात होंगे। जंक्शन के टिकट काउंटर भी अब निजी हाथों में होंगे। हॉल्ट और छोटे स्टेशनों की तरह ही जंक्शनों पर भी प्राइवेट कर्मचारी कमीशन के आधार पर रेलवे के जनरल टिकट की बिक्री करेंगे। Broadcast engineering consultants India limited ने निकाली रिक्तियां। Broadcast engineering consultant India limited ने डेटा एंट्री ऑपरेटर के कुल मिलाकर 86 पदों पर आवेदन की मांग की है। इन पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो अभ्यर्थियों के पास MS office में स्नातक और हिंदी टाइपिंग के साथ अच्छा ज्ञान 30 वर्ड पर मिनट और अंग्रेजी टाइपिंग 35 वर्ड पर मिनट होना अनिवार्य है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार अंतिम तारीख 22 मई 2022 तक आधिकारिक वेबसाइट www.becil.com पर जाकर आवेदन भर सकते हैं। इसके साथ ही आप इन पदों से जुड़ी तमाम जानकारी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए URL से जाकर ले सकते हैं।
Bihar में नया समाहरणालय भवन बनाने का रास्ता साफ। जल्द ही Bihar की राजधानी patna में नया समाहरणालय भवन परिसर के निर्माण का रास्ता साफ होने वाला है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार प्रमंडलीय आयुक्त कार्यालय की तरफ से जारी सूचना के अनुसार सुप्रीम कोर्ट ने इसके निर्माण को हरी झंडी दे दी है। निर्माण कार्य को लेकर patna हाईकोर्ट के फैसले को सुप्रीम कोर्ट में ही चुनौती दी थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने इसे खारिज कर दिया। निर्माण कार्य शुरू होने के बाद इसके परिसर में चल रहे 3 कार्यालयों को शिफ्ट करना होगा। इसमें अनुमंडल कार्यालय, समाहरणालय, कोषागार, अभिलेखागार शामिल है। विकास भवन को तोड़ने की योजना नहीं है। इसे डीडीसी कार्यालय विकास भवन में ही चलेगा। नए भवन में 39 विभागों को जगह मिलेगी। 3484 वर्ग फुट का गार्डन होगा। आज होगी सीडीपीओ की परीक्षा, प्रश्न पत्र खोलते समय होगी वीडियोग्राफी। Bihar लोक सेवा आयोग की तरफ से बाल विकास परियोजना पदाधिकारी या सीडीपीओ की प्रतियोगिता परीक्षा आज होने जा रही है। परीक्षा एक पाली में दोपहर 12 बजे से 2 बजे तक होगी। इसमें सिर्फ patna की बात करें तो कुल 19,685 परीक्षार्थी शामिल होंगे। सभी उम्मीदवारों को प्रश्न पत्र आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध कराया गया है। परीक्षा के शांतिपूर्ण आयोजन के लिए शुक्रवार को patna डीएम डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह और एसएसपी मानवजीत सिंह ढिल्लों ने समाहरणालय स्थित सभाकक्ष में केंद्राधीक्षकों, प्रतिनियुक्त दंडाधिकारियों और पुलिस पदाधिकारियों को जरूरी निर्देश दिए। डीएम और एसएसपी ने कहा है कि Bihar लोक सेवा आयोग की परीक्षाओं पर Bihar परीक्षा संचालन अधिनियम 1981 लागू है। यदि कोई उम्मीदवार इस अधिनियम का उल्लंघन करते हुए पाए जाते हैं तो नियमानुसार कार्रवाई की जाएगी। मैट्रिक 2022 परीक्षा की आंसर की हुई जारी। Bihar school examination board BSEB ने Bihar बोर्ड मैट्रिक कंपार्टमेंटल परीक्षा की उत्तर कुंजी 2022 जारी कर दी है। उम्मीदवार Bihar बोर्ड बीएसईबी 10वीं कंपार्टमेंटल विशेष परीक्षा कुंजी आधिकारिक वेबसाइट biharboardonline.bihar.gov.in पर देख सकते हैं। आपको बता दें कि Bihar बोर्ड 10वीं कंपार्टमेंटल परीक्षा 2022 उन सभी उम्मीदवारों के लिए मई 2022 में आयोजित की गई थी। कंपार्टमेंटल सह विशेष परीक्षा उत्तर कुंजी पर भी आपत्ति उठा सकते हैं। आपत्ति दर्ज करने की आखिरी तारीख 16 मई 2022 है। 16 मई 2022 के बाद बीएसईबी की तरफ से 10वीं कंपार्टमेंटल उत्तर कुंजी पर कोई आपत्ति स्वीकार नहीं की जाएगी, जिसके बाद ही अब छात्र आसानी से अपना आंसर की देख सकते हैं। Mahatma Gandhi Setu नए रूप में बनकर हुआ तैयार। Bihar पथ निर्माण विभाग के कई बड़े प्रोजेक्ट बनकर तैयार हो गए हैं, जिसका उद्घाटन अब अगले महीने होने की उम्मीद जताई जा रही है। मीडिया में चल रही खबरों के अनुसार Mahatma Gandhi Setu का सुपर स्ट्रक्चर पूरी तरह से बदल गया है और अब सिर्फ उद्घाटन का इंतजार है। इसके साथ ही गंगा पथ का पहला फेज का काम भी पूरा हो चुका है। दोनों बड़े प्रोजेक्ट हैं जिन्हें जून में जनता के लिए खोल दिया जाएगा। इसके साथ ही Bihar के पहले एक्सप्रेसवे आमस दरभंगा के निर्माण कार्य का भी शिलान्यास जून में होगा। पथ निर्माण मंत्री नितिन नवीन ने कहा है कि Mahatma Gandhi Setu को सुपरस्ट्रक्चर में बदलने का काम पूरा हो गया है। राजधानी patna से उत्तर Bihar जाना अब बेहद ही आसान हो जाएगा, क्योंकि दोनों लेन चालू होने वाली है।
Bihar में समय पर आएगा मानसून। भीषण गर्मी के बीच मानसून के आगमन पर मौसम विभाग ने बड़ी खबर साझा की है। कई जिलों में हालांकि अभी भी बारिश हो रही है, लेकिन कई जिले भीषण गर्मी की चपेट में हैं। इसी बीच मौसम विभाग ने Bihar में मानसून के समय पर एंट्री के संकेत दिए हैं, जिसके तहत ही आईएमडी patna के क्षेत्रीय अधिकारी विवेक सिन्हा ने बताया कि इस बार दक्षिणी पश्चिमी मानसून 1 जून से 4 दिन पहले केरल में आ सकती है। हालांकि मानसून ने केरल में समय से पहले दस्तक दी है। उस समय की परिस्थितियां सामान्य रही तो Bihar में 12 जून से पहले मानसून दस्तक दे सकता है। आपको बता दें कि Bihar में मानसून प्रवेश की तारीख 12 जून है। वहीं Bihar के पश्चिमी Champaran, पूर्वी Champaran, गोपालगंज, sitamarhi, sheohar, madhubani, दरभंगा, madhepura, saharsa, supaul, अररिया, kishanganj, purnea, katihar, भागलपुर और बांका के लिए 15 मई तक के लिए चेतावनी जारी की गई है। khagaria के कात्यायनी मंदिर में आपको देखने को मिलेगा बहुत कुछ खास। khagaria जिले के फरकिया इलाके में स्थित धमारा घाट रेलवे स्टेशन के समीप मां कात्यायनी का दरबार स्थित है। ये देश भर के 52 शक्तिपीठों में से एक शक्तिपीठ है। कहा जाता है कि दक्ष यज्ञ में भगवान शंकर के अपमान से मर्माहत सती ने आत्मदाह कर लिया था। शोकाकुल महादेव विक्षुब्ध हो गए। सती के शव को कंधे पर लेकर उन्होंने रुद्र रूप में तांडव शुरू कर दिया था। सृष्टि को अवश्यम भावी विनाश से बचाने के लिए तब भगवान विष्णु ने अपनी सुदर्शन चक्र से सती का अंग भंग किया था। सती का दिव्य देह के विविध अंग अलग अलग क्षेत्रों में जा गिरे थे। जहां जहां उनके अंग गिरे वहां वहां शक्तिपीठ बन गया। जहां पर कोसी नदी के तट पर उनका दाहिना हाथ गिरा था, उस जगह को कात्यायनी स्थान कहे जाने के पीछे का कारण स्कंद पुराण में मिलता है, जिसमें जिक्र है कि कात्यायन ऋषि कोसी नदी के तट पर रहते थे। कोइलवर के नए 6 लेन पुल के दूसरे लेन का हो गया उद्घाटन। बीते दिन Bihar वासियों को कोइलवर पुल की सौगात मिल गई है। शाहाबाद से और पूर्वांचल समेत अन्य जिलों और राज्यों और Bihar की राजधानी patna से जोड़ने वाला नया कोइलवर 6 लेन पुल के निर्माण कार्य खत्म होने के बाद बीते दिन इसका उद्घाटन केंद्रीय सड़क एवं परिवहन राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया। उद्घाटन के दौरान स्थानीय सांसद और ऊर्जा मंत्री राजकुमार सिंह कोइलवर में आयोजित उद्घाटन समारोह में मौजूद रहे, जिसके बाद से ही पुल से शनिवार से विधिवत परिचालन शुरू हो गया है। हालांकि परिचालन पहले से शुरू है, लेकिन बीते दिन उद्घाटन के बाद इसका विधिवत संचालन शुरू हो गया। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि पुराने अब्दुल बारी पुल के समानांतर बने 1.5280 किलोमीटर के 6 लेन के पुल के डाउनस्ट्रीम के 3 लेन का निर्माण 266 करोड़ से हुआ है। शिक्षक अभ्यर्थियों का प्रदर्शन जारी। सातवें चरण के शिक्षक बहाली को लेकर patna में जोरदार विरोध प्रदर्शन देखने को मिला। इस दौरान बीते दिन ही अभ्यर्थियों ने आयकर गोलंबर पर राज्य के शिक्षा मंत्री के पुतले को फूंक दिया। गुस्साए अभ्यर्थियों के सातवें चरण की बहाली के लिए प्राथमिक विज्ञप्ति जारी करने की मांग करते देखे गए। हालांकि प्रदर्शन के दौरान एक अभ्यर्थी बेहोश हो गया, जिसे आनन फानन में उपचार के लिए ले जाया गया। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि राज्य सरकार लंबे अरसे से सिर्फ आश्वासन दे रही है। लाखों अभ्यर्थियों को बहाली का इंतजार है, लेकिन उनका इंतजार बढ़ता जा रहा है। हालांकि ये कोई पहला मौका नहीं है जब CTET और BTET के शिक्षक अभ्यर्थी प्रदर्शन करते देखे गए हो। पिछले सप्ताह भी अभ्यर्थियों ने patna की सड़कों पर भिक्षाटन किया था।
अब इतने मानदेय वाले स्वास्थ्यकर्मी आएंगे ईपीएफ के दायरे में। Bihar से लेकर प्राथमिकी स्वास्थ्य केंद्र और उपकेंद्र तक राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत 15,000 रुपए मानदेय या इससे ज्यादा मानदेय पर काम करने वाले स्वास्थ्यकर्मी जल्द ही कर्मचारी भविष्य निधि के दायरे में लिए जाएंगे। इसको लेकर स्वास्थ्य विभाग ने संकल्प जारी कर दिया है। स्वास्थ्य विभाग ने अपने संकल्प में लिखा है कि एनएचएम यानी कि नेशनल हेल्थ मिशन के तहत काम करने वाले संविदाकर्मी जिन्हें अप्रैल 2015 को और पहले अप्रैल 2015 के बाद 15,000 रुपए का मासिक मानदेय मिलता है, वो इस सुविधा के पात्र होंगे। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के तहत 15,000 से अधिक मानदेय वाले स्वीकृत बल की संख्या 12,724 के आसपास है। इसके विरुद्ध 5,519 पदाधिकारी और कर्मचारी काम करने वाले हैं। 12,724 पदों पर वार्षिक व्यय 29.77 करोड़ रुपए, जबकि 5,519 कार्यरत पद पर वार्षिक लागत 12.91 करोड़ रुपए आएगी। Bihar में रुकेगी बिजली की चोरी। Bihar में बिजली चोरी का काम अब रुकने वाला है। इसको लेकर Bihar की नीतीश सरकार ने एक नया फॉर्मूला इजाद किया है। Bihar सरकार के आदेश के बाद बिजली विभाग की तरफ से लिए गए निर्णय के बाद बिजली कंपनी के तकनीकी और व्यावसायिक नुकसान को कम किए जाने को लेकर वितरण सेक्टर के लिए बनी रिवैम्प स्कीम के तहत Bihar में 50,000 सर्किट किलोमीटर में बिजली के तार बदले जाएंगे। सबसे खास बात यह है कि इस योजना के क्रियान्वयन के लिए केंद्र से सहायता मिलनी है। एक अनुमान के अनुसार बिजली कंपनी के आकलन के अनुसार इस योजना के क्रियान्वयन पर 2700 करोड़ रुपए खर्च होंगे। अब उम्मीद है कि इसी साल एलटी लाइन के तार बदलने की योजना पर काम शुरू होगा। इस योजना पर होने वाले खर्च पर सैद्धांतिक सहमति भी बनी है। अनुमति मिलने के बाद इसकी निविदा की जाएगी। कई चरणों में यह काम किया जाना है। Bihar राज्य हज कमेटी का हुआ गठन। अल्पसंख्यक विभाग ने शनिवार को Bihar राज्य हज कमेटी के सदस्यों का अधिसूचना जारी कर दिया है। 14 सदस्यीय कमेटी ही चेयरमैन चुनेगी। कमेटी में सांसद महबूब अली कैसर को भी रखा गया है। Kaiser Haj committee of India के चेयरमैन रह चुके हैं। राज्य के सांसद, विधानसभा और विधान परिषद के 3 सदस्यों को कमेटी में रखने का प्रावधान है। कमेटी का कार्यकाल अधिसूचना जारी होने की तारीख से अगले 3 साल के लिए होगा। इस कमेटी में सभी धार्मिक संस्थान का भी ख्याल रखा गया है। इमारत शरिया, इदारा शरिया और खानकाहों से एक एक सदस्य रखे गए हैं। 14 सदस्यीय कमेटी के अलावा 2 पदेन सदस्य भी बनाए गए हैं। 3 महीने में कमेटी भंग थी। 17 जून से Bihar के हज यात्रियों की उड़ान शुरू होगी। तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा में कैंडिडेट्स को मिला मौका। तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए आवेदन करने वाले कैंडिडेट्स के लिए राहत भरी खबर सामने आई है, क्योंकि ऑनलाइन आवेदन से लेकर परीक्षा शुल्क जमा करने की आखिरी तारीख बढ़ा दी गई है। Bihar कर्मचारी चयन आयोग के सचिव की तरफ से जारी आदेश के मुताबिक विज्ञापन संख्या 1/22 तृतीय स्नातक स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की तारीख 14 अप्रैल से 17 मई 2022 तक और परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तारीख 15 मई तक निर्धारित की गई थी। सचिव का कहना है कि कैंडिडेट्स के हितों को ध्यान में रखते हुए परीक्षा शुल्क जमा करने की अंतिम तारीख अब 30 मई 2022 तक और ऑनलाइन आवेदन के लिए अंतिम तारीख 1 जून तक निर्धारित की गई है।
मुकेश सहनी ने देश भर में बंद हुए स्कूल को लेकर जताई चिंता। देश भर में स्कूल बंद होने का मुद्दा अब वीआईपी प्रमुख मुकेश सहनी ने उठाया है, जिसके तहत ही बीते दिन उन्होंने प्रेस नोट जारी कर कहा कि सरकार निजीकरण को बढ़ावा दे रही है। इसी का नतीजा है कि वर्तमान केंद्र सरकार के कार्यकाल में सरकारी स्कूलों की संख्या घटती गई है, प्राइवेट स्कूलों की संख्या में जोरदार इजाफा होता गया है, सरकारी स्कूलों को बंद किया जा रहा है। United District Information System for Education Plus की एक रिपोर्ट का हवाला देते हुए उन्होंने आगे कहा कि 2018-19 में देश भर में सरकारी स्कूलों की संख्या 10,83,678 थी। इसी दौरान केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के स्कूल शिक्षा विभाग की एक इकाई की रिपोर्ट का हवाला देते हुए उन्होंने आगे ये भी जोड़ा कि 2020-21 में भी सरकारी स्कूल कम हो गए हैं। देश में लगभग 17 करोड़ बच्चे अभी भी शिक्षा से वंचित हैं, लेकिन जब सरकारी स्कूल ही नहीं रहेगा तो ये पढ़ेंगे कहाँ। पत्नी मंजू सिन्हा की पुण्यतिथि पर पैतृक गांव पहुंचे CM Nitish. बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish kumar की धर्मपत्नी स्वर्गीय मंजू कुमारी सिन्हा की 15वीं पुण्यतिथि का मौका था। इस अवसर पर ही मंजू कुमारी सिन्हा स्मृति पार्क कंकड़बाग जाकर स्वर्गीय मंजू सिन्हा की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उन्हें भावभीनी श्रद्धांजलि उन्होंने दी। मुख्यमंत्री ने अपनी माता स्वर्गीय परमेश्वरी देवी और अपने पिता कविराज स्वर्गीय रामलखन सिंह की प्रतिमा पर भी माल्यार्पण कर भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित की। मुख्यमंत्री के सुपुत्र निशांत कुमार, बड़े भाई सतीश कुमार सहित परिवार के अन्य सदस्यों ने भी स्वर्गीय मंजू कुमारी सिन्हा की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर श्रद्धांजलि अर्पित की। इस अवसर पर जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा, ग्रामीण विकास मंत्री श्रवण कुमार, विधायक कृष्ण मुरारी शरण उर्फ प्रेम मुखिया, विधान पार्षद संजय कुमार सिंह उर्फ गांधी जी, विधान पार्षद ललन सराफ, मुख्यमंत्री के अतिरिक्त परामर्शी मनीष कुमार वर्मा, मुख्यमंत्री के सचिव अनुपम कुमार समेत अन्य लोग भी मौजूद रहे। सरकार के महंगाई पर वार के स्लोगन पर तेजस्वी ने केंद्र पर साधा निशाना। Bihar के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने Bihar में बढ़ती महंगाई पर अपना बयान दिया है, जिसके तहत ही उन्होंने एक बार फिर से सरकार पर तंज कसा है। जिसके तहत ही उन्होंने बीते दिन अपना एक ट्वीट जारी करते हुए कहा कि महंगाई पर वार का दम्भ भरते थे और उसी महंगाई से प्यार कर बैठे हैं, महंगाई तो इनकी महबूबा हो गई है। तेजस्वी ने ट्वीट कर केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए आगे लिखा कि महंगाई के साथ बेरोजगारी से बदहाल जनता का मुद्दा उठाने की कोशिश करें। इस दौरान ही तेजस्वी यादव ने कई अखबारों में छपी महंगाई संबंधी खबर की तस्वीर को भी पोस्ट किया और लिखा कि महंगाई पर वार का दंभ करने वाली इसी से प्यार कर बैठे हैं, इनकी महंगाई रूपी महबूबा पर अब सवाल पूछो तो तकरार करते हैं। CM Nitish से बच्चे ने लगाई गुहार। nalanda का हरनौत प्रखंड के अंतर्गत नीमा कौल गांव के क्लास छठी में पढ़ने वाले छोटे से बच्चे सोनू कुमार ने CM Nitish पर कई आरोप लगाए और उनसे गुहार लगाई है। दरअसल कल्याण बिघा गांव में मुख्यमंत्री Nitish kumar अपनी पत्नी स्वर्गीय मंजू सिन्हा की 16वीं पुण्यतिथि के मौके पर पहुंचे थे। इस दौरान ही सोनू कुमार ने कहा कि हमारी ये मांग है कि हमको शिक्षा चाहिए और सरकारी स्कूलों में शिक्षा नहीं होती है। मेरे पापा जो हैं वो शराब पीते हैं, उसमें हमारा सारा पैसा खत्म हो जाता है। जो पैसा हम कमा करके लाते हैं वो भी पैसा वो ले लेते हैं। मैं अभी आंगनबाड़ी से लेकर कक्षा 5 तक की क्लास लेता हूँ। मैंने CM साहब को अपनी परेशानी बताई है, जिसके बाद माननीय मुख्यमंत्री जी ने हमें कहा है कि तुम्हारा एडमिशन हम करवा देंगे।
बड़ी मां से मिलने पहुंचे चिराग। Jamui सांसद और लोजपा आर के सुप्रीमो चिराग पासवान शनिवार को अपने पैतृक गांव शहर बन्नी पहुंचे, जहां उन्होंने अपनी बड़ी मां राजकुमारी देवी से मुलाकात की, उनका हालचाल जाना। मालूम हो कि राजकुमारी देवी अभी बीमार चल रही हैं। राजकुमारी देवी चिराग को देखकर भाव विभोर भी हो उठी। इस दौरान ही शहर बन्नी में उन्होंने संवाददाता सम्मेलन को संबोधित करते हुए कई मुद्दों पर खुलकर बातें की। इसके तहत ही उन्होंने कहा कि आज की तारीख में महंगाई बेकाबू होती जा रही है, लोगों के धैर्य टूटते जा रहे हैं। बोले, ये समझ में आता है कि लॉकडाउन लगा था जिससे पूरी दुनिया प्रभावित हुई थी, लेकिन सरकार महंगाई को लेकर अब कोई काम नहीं कर रही है। भारत के इतिहास में आज की तारीख कई कारणों से दर्ज। संयुक्त राष्ट्र ने 15 मई को अंतर्राष्ट्रीय परिवार दिवस के रूप में मनाने का फैसला 1993 में किया था। 20 साल के बाद 2005 में कनाडा में भारत का विमान आज ही के दिन उतरा था। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद ने 2002 में इराक पर प्रतिबंधों का अनुमोदन किया। महान क्रांतिकारी शहीद क्रांतिकारी सुखदेव का जन्म 1907 में हुआ। भारतीय हास्य अभिनेता जॉनी वॉकर का जन्म 1923 में हुआ। आज ही के दिन बॉलीवुड अदाकारा माधुरी दीक्षित का भी जन्म 1967 में हुआ था। राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री और भारत के उपराष्ट्रपति भैरव सिंह शेखावत का निधन 2010 में हुआ। आज ही के दिन को विश्व परिवार दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। आधार को मतदाता सूची से जोड़ने पर नियम जल्द होगा जारी। मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा ने बीते दिन आधार और मतदाता सूची को जोड़ने को लेकर अपना बयान जारी किया है, जिसके तहत मुख्य निर्वाचन आयुक्त सुशील चंद्रा ने कहा कि सरकार आधार कार्ड को मतदाता सूची से जोड़ने पर नियम जल्द ही जारी कर सकती है। चंद्रा ने यह भी कहा कि चुनाव आयोग ने उन 5 राज्यों में टीकाकरण अभियान में तेजी लाने में अहम भूमिका निभाई है, जहां इस साल मार्च में विधानसभा चुनाव संपन्न हुए हैं। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि ये सुनिश्चित करने के लिए ऐसा किया गया है ताकि मतदाता और चुनाव ड्यूटी में शामिल लोग कोरोना वायरस से सुरक्षित रहे। सूचना एवं जनसंपर्क विभाग के निदेशक के रूप में इन्होंने ग्रहण किया पदभार। Bihar में बीते दिनों अमित कुमार ने निदेशक सूचना एवं जनसंपर्क विभाग का पदभार ग्रहण किया है। जिन्हें नहीं पता उन्हें हम बता दें कि अमित कुमार 2012 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा के पदाधिकारी हैं। अमित कुमार की तरफ से सर्वप्रथम विभाग के सभी पदाधिकारियों से परिचय प्राप्त किया गया। तदुपरांत इस प्रशाखाओं का निरीक्षण किया गया। इस दौरान ही निरीक्षण के क्रम में सभी प्रशाखा पदाधिकारी से उनके प्रशाखा के कार्यकलाप के संबंध में जानकारी प्राप्त की गई है।
करो या मरो के मुकाबले में जीती केकेआर। कोलकाता नाइट राइडर्स ने आईपीएल 2022 में करो या मरो के मुकाबले में सनराइजर हैदराबाद को 54 रनों से हराकर प्लेऑफ में पहुंचने की उम्मीद कायम रखी है। टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए केकेआर ने 20 ओवर में 6 विकेट खोकर 177 रन बनाए। आंद्रे रसेल ने 28 गेंदों पर 49 रन की पारी खेली। सैम बिलिंग्स ने 34 रन बनाए। जवाब में एसआरएच की टीम 20 ओवर में 8 विकेट खोकर 123 रन ही बना सकी।
अभिषेक शर्मा ने सबसे ज्यादा 43 रन बनाए। रसेल ने गेंद से भी दम दिखाते हुए 3 विकेट लिए। इस नतीजे से केकेआर के 13 मैच से 12 अंक हो गए हैं।
कल हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारे यूजर ने हमें कमेंट करके दिया था, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप में से जिन यूजर ने हमारे सवालों का सही जवाब दिया है उनके नाम है गौतम कुमार, रविकांत यादव, रंजीत मिश्रा, सुबोध प्रसाद यादव, विजय कुमार मंडल, राजवीर रंजन, सरोज कुमार, कौशल किशोर, गुलशन कुमार। आप इसी तरह हमारे सवालों का जवाब देते रहे। हम हर दिन वीडियो के अंत में आपका नाम लेने की पूरी कोशिश करेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल कुछ इस प्रकार है, आपके अनुसार बिजली चोरी की समस्या कम करने में Bihar की नीतीश सरकार सफल हो पाई है या नहीं? अपने जवाब में कमेंट करके जरूर बताएं। इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही। Bihar की बड़ी खबरों से अपडेटेड रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।